जय हिंद दोस्तों, सभी को जोहार। मैं सब इंस्पेक्टर KP Singh आप सबों का study for PCS exam centre में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। चलिए, जेटेट का अगला मंथ एग्जाम प्रस्तावित है, काफ़ी लोगों में कौतूहल है, तो कई वीडियो Study for PCS के माध्यम से मेरे द्वारा आप सबों को दिया गया है ताकि आप चीज़ों को समझ सकें कि क्या क्या पूछा जाता है, किस प्रकार हमको तैयारी करनी है। क्लियर? इस संबंध में किसी को अभी भी डाउट है कि किस प्रकार बढ़ा जाए, किस डायरेक्शन में बढ़ा जाए, तो आप जरूर दास सर से बात कर लीजिएगा। नंबर आपका क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स, लिंक बॉक्स में क्या है, नंबर दिया रहेगा, आप जरूर उससे आप कॉल कर लेंगे। ठीक है, चलिए आइए क्लास स्टार्ट करने से पहले क्या है, क्लास, ये जो क्लास है आपका स्पेशली जेटेट के लिए है, साथ ही लेडी सुपरवाइजर और सचिवालय में भी आपका तीनों में काम आएगा, 1 to 5, 6 to 8 में। क्लास स्टार्ट करने से पहले फिर से हर क्लास में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि हर क्लास में नए नए स्टूडेंट जुड़ते हैं। जेटेट से संबंधित ध्यान रखिएगा, जिस प्रकार आपको पढ़ना है, Nagpuri में 30 आउट ऑफ 30 स्कोर करना है, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, पहला, ठीक है, व्याकरण। पहला में क्या आपको व्याकरण करना होगा, दूसरा आपको लोकगीत करना होगा, ठीक है, तीसरा आपका क्या है, बेसिक फैक्ट्स, ठीक है, बेसिक फैक्ट्स, बेसिक फैक्ट्स मतलब Nagpuri से संबंधित तथ्य, ठीक है। इसको हम और थोड़ा सा सुधार दे रहे हैं, इसको रहने बेसिक फैक्ट्स को ही हम आपको कर दे रहे हैं। तीसरा क्या है, Nagpuri से संबंधित तथ्य, ठीक है। चौथा में आ गया खांटी Nagpuri शब्द, खांटी Nagpuri शब्द, उस परंपरा से आप परिचित हैं कि नहीं, ठीक है। पांचवा आपका हो गया, पांचवा हो गया पहेली, मुहावरा, ठीक है, लोकोक्ति, ये सब, ठीक है, जो कि ग्रामर का ही पार्ट है, लेकिन फिर भी इसको हम अलग से काउंट कर लेते हैं। ये आपका सिलेबस है पूरा जेटेट का, यही पढ़ना है आपको। और ये भी यही आपका महिला सुपरवाइजर का भी जान है, सचिवालय का भी जान है, कोई भी कंपटीशन आगे आने वाला, एक्साइज कांस्टेबल हो, झारखंड पुलिस हो, दरोगा, सबका जान यही आपका बेसिक होता है। साथ ही इसमें क्या होते हैं, किताब एड ऑन हो जाता है, मंजर भाग 1, मंजर भाग 2, वन कैमरा भाग 1, वन कैमरा भाग 2, इस प्रकार के एड ऑन हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए हम अपने कंटेंट पे आते हैं। पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डॉक्टर बीपी केसरी कर रचना मन कौन कौन भाषा में छप रहे हैं। आपको क्या बताना कि डॉक्टर बीपी केसरी का रचना किस किस भाषा में छपा है, हिंदी में, अंग्रेजी में, Nagpuri में, सब है। जो मेरे कैंडिडेट हैं, जो मेरे और पहले से हमसे जुड़े हुए हैं, उनको पता है, बहुत सारे वीडियो आ चुका है, बहुत सारा चीज बता चुके हैं, तो आप कमेंट में आंसर कर कर, कर सकते हैं, ठीक है। आप कमेंट में आंसर कीजिए, आपको क्वेश्चन दिख रहा है, हम ज्यादा समय आपका नहीं लेंगे, आपका समय बचे, आपको एक प्रॉपर डायरेक्शन देखना है, इस वजह से हम आंसर टिक करते हुए आपको चलते हैं। ध्यान रखिएगा, डॉक्टर वीपी केसरी का रचना मन क्या है मेरे दोस्त, हिंदी भी है, अंग्रेजी भी है, Nagpuri भी है और सौबे है। मैं बता दे रहा हूं, अगर आपको आंसर पता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे में अगर देवल सौबे दे रहा है तो आप आंसर डी कर देंगे। 50% से ज्यादा चांसेस है, 50 टू 60% चांसेस है कि अगर देवल सौबे रहता है तो ऐसे में देवल सौबे आंसर रहता है। ये कब टिक करेंगे आप, कब कीजिएगा, जब आपको आंसर नहीं पता है तब, ठीक है। आप रिस्क लेकर के चल सकते हैं, आंसर पता है तो आंसर आप कीजिएगा। क्लियर है? क्यों? क्योंकि हर एक मार्क्स अहम है और आपको क्या है, आपका लक्ष्य होना चाहिए 30 आउट ऑफ 30, है कि नहीं? तो ये मेरा टारगेट है, तो ये टारगेट है, तो इसके लिए क्या है, कुछ क्वेश्चन पे रिस्क लेना तो बनता है मेरे भैया, ठीक है। चलिए ठीक है, जो भी नए नए कैंडिडेट जुड़े हैं, क्या है, आप जरूर जुड़िए, दास सर से बात कीजिए, ऐप Install कीजिए, वहां पे जेटेट का आपको कोर्स मिलेगा, जेटेट के कोर्स में इनरोल हो जाइए, कूपन डिस्काउंट कूपन भी मिलेगा आपको। इनरोल होकर के क्या है, सारा आपको रिकॉर्डेड लेक्चर, लाइव वीडियो सब चीज मिलेगा। किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप बात कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलिए, लोकगीत में चित्रण मिलेला वीवीआई, ये भी क्या है, ये है Nagpuri तथ्य। ये किससे क्वेश्चन लिए गए मेरे दोस्त, तो Nagpuri तथ्य से क्वेश्चन लिए गए। लोक लोकगीत में चित्रण मिला किसका, समाज का, इतिहास का, प्रकृति का, सभे कर। तो याद रखिएगा लोकगीत में क्या है, समाज के द्वारा ही ना पोसाता है, समाज में ही ना चला आ रहा है। आप लोग जो गांव घर में शादी ब्याह का जो गीत सुनते हैं, क्या है, परंपरा से चला आ रहा है, तो समाज का भी चित्रण मिलता है, इतिहास के बारे में पता चलता है, प्रकृति के संबंधित तो गीत है ही। तो राइट आंसर is सौबेकर। ये लोकगीत से प्रश्न है, Nagpuri के बेसिक फैक्ट्स के अंतर्गत ये सारे प्रश्न आते हैं, ठीक है। जो भी नए हैं, नए नए जुड़ रहे हैं, लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलें। हर एक ग्रुप में शेयर कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। जब तक एग्जाम नहीं होगा तब तक आपको यहाँ क्लास मिलेगा, उससे संबंधित सारे क्लास ही नहीं, साथ ही साथ आपको पीपीटी भी मिलेंगे। उसके लिए क्या करना है, आपको ग्रुप में जुड़ जाना है, ठीक है। किस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, 6200346305। जी हाँ दोस्तों, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर दीजिए कि सर मैं जेटेट का स्टूडेंट हूँ, मैं एक्साइज कांस्टेबल का स्टूडेंट हूँ, मैं झारखंड पुलिस का हूँ, मैं सचिवालय का हूँ, मैं महिला परीक्षिका का हूँ। तो यहाँ से आपको क्या है, फ्री में पीपीटी पीडीएफ आपको प्रोवाइड किया जाएगा। आप व्हाट्सएप ग्रुप में एड ऑन हो जाएंगे। जेटेट का कोर्स ऑनगोइंग है, जो भी चाहते हैं इनरोल हो सकते हैं। पंद्रह दिन में क्या है, पंद्रह दिन में आपका सब चीज खत्म हो जाएगा। आप पर डिपेंड करता है, सब चीज बेहतरीन ढंग से आपको परोस के एक थाली में दिया जा रहा है, तो आप जरूर जुड़ जल्द से जल्द जुड़ जाइएगा। किसी भी प्रकार का डाउट हो तो आप हमसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन, लोक साहित्य का मुख्य उद्देश्य, लोक साहित्य का उद्देश्य क्या है भैया? मनोरंजन है, शिक्षा और मनोरंजन है, बुद्धिमानी दिखायक है, बैरा बितायक है। तो ये देखिए क्या है, आप सैद्धांतिक क्वेश्चन है, आप पर डिपेंड करता है, आप कॉमन सेंस से भी इसका उत्तर बना सकते हैं। तो मनोरंजन क्यों होगा भैया? शिक्षा और मनोरंजन दोनों होगा। बहुत टफ क्वेश्चन नहीं है, जो Nagpuri बैकग्राउंड से नहीं भी है उनसे भी क्वेश्चन बन जाएगा। अगला क्वेश्चन, चलिए, जदुरा मूल रूप से कौन मना गीत राग के? क्या पूछ रहा है जदुरा? ये ध्यान दीजिएगा, ये न कि Nagpuri बल्कि Nagpuri के साथ साथ आपका क्या है, जो आपका जीएस पेपर थर्ड है झारखंड में, उसमें भी आपका ये काम आएगा, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। जदुरा किसका, किस किस जाति का जो है या जनजाति का प्रमुख गीत है? मुंडा उरांव का, खड़िया हो का, सदान और संथाल का और सौभे का। बताना कि जदुरा किस क्या है, कौन मनक गीत राग है, किसका गीत राग है जदुरा के बारे में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, वीवीआई क्वेश्चन है। तो देखिए ये क्या है ना, अब ये ऐसे क्या है, लोक संगीत से क्वेश्चन आ गया, तो Nagpuri के फैक्ट से है, अगर आपको नहीं पता तो नहीं बनेंगे, आपको 30 आउट ऑफ 30 पे नजर रखना चाहिए। इसलिए क्या है, आपको Study for PCS पे जुड़ना जरूरी है, व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़िए, सब चीज प्राप्त कीजिए, बढ़िया से तैयारी शुरू कीजिए। तो क्या हो जाएगा, मुंडा उरांव, ठीक है। जदुरा कौन मनक गीत है, तो मुंडा उरांव की क्या है, जाति का गीत है जदुरा। क्लियर। अगला क्वेश्चन, देवल में से कौन दिशावाचक क्रिया विशेषण के? दिशावाचक जो डायरेक्शन बताता है, देखिए क्रिया विशेषण बहुत जबरदस्त आपका क्या है क्लास लिया गया है, तो सारा लाइव वीडियो आपको मिलेगा। बस आप क्या करना है, आपको जेटेट का आप ऐप Install कीजिएगा, Das Sir Learning App, वहां पे क्या कीजिएगा, जेटेट का कोर्स है, उस कोर्स में आप इनरोल हो जाइए, सब चीज आपको मिलेगा। एक बार रिवीजन कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि जेटेट निकालिएगा तो आ, आने वाले बहुत साल के बाद एग्जाम हो रहा है, तो इसमें क्या है कि आने वाला चार पांच साल तक क्या है आप एलिजिबल रहेंगे, और क्या है कि हर एक एग्जाम आप भर सकते हैं। तो दिशावाचक क्रिया विशेषण बताना क्या है, लेंगार्रा, अनगुथे, बिहाने, सांझी, ठीक है। तो अनगुथे में इकट्ठे होता है, बिहान सांझ तो जान रहे हैं, लेंगार्रा बायां, तो क्या है दिशावाचक क्या हो जाएगा, लेंगार्रा। राइट ऑप्शन is a, लेंगार्रा क्या है, क्रिया विशेषण है। क्या, तो दिशावाचक क्या बोल रहा है, ये दिशावाचक क्रिया विशेषण है। क्लियर। ये ग्रामर में बहुत अच्छे ढंग से, बहुत बारीकियों से मैं क्लियर किया हुआ, जो पुराने स्टूडेंट वो समझ पा रहे हैं, जो नए हैं वो इनरोल होकर के समझिए, पीपीटी प्राप्त कीजिए, ग्रुप में जुड़ जाइए। कौन वाच्य में क्रिया सौ बेरा पुल्लिंग एक वचन और दोसर पुरुष कर होएला? क्या बोल रहा है, कौन से वाच्य में दिया हुआ है, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य, सौभे, तो किस वाच्य में जो है क्रिया जो है, क्या बोल रहा है, क्रिया पुल्लिंग सब बेरा पुल्लिंग होता है, एक वचन और दोसर पुरुष कर होवेला। क्या होता है? कौन से ऐसे वाच्य है आपको बताना है जिसमें क्रिया पुल्लिंग होगा और एक वचन में भी होगा और क्या है दोसर पुरुष कर क्या है सेकंड पुरुष दूसर पुरुष कर कर होएला, आपको बताना है। कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। तो याद रखिएगा मेरे दोस्तों, बहुत लोगों से ये क्वेश्चन नहीं बनेगा तो ध्यान दीजिएगा, नहीं कर्तृवाच्य नहीं कर्मवाच्य, क्या हो जाएगा? भाववाच्य। यहाँ आप सौभे कर दीजिएगा तो मार खा जाइएगा, है कि नहीं? तो इसलिए क्या है कि जरूरी नहीं कि हर बार देवल सौभे आंसर सही होता है। तो भाववाच्य में क्या है, क्रिया पुल्लिंग और एक वचन में होता है। क्लियर? अगला क्वेश्चन चलिए, जे वाक्य में एगो सरल वाक्य कर अलावा एगो या एगो से बेसी आश्रित उपवाक्य होवेला ओके का कहल जाला? बोलता है जो वाक्य में एक सरल वाक्य है और उस पर आश्रित दूसरा कोई उपवाक्य है उसको क्या बोला जाता है? उसको उपवाक्य बोला जाता है, ठीक है, सरल वाक्य बोला जाएगा, मिश्र वाक्य बोला जाएगा, संयुक्त वाक्य बोला जाएगा। बहुत बेहतरीन ढंग से बताया गया है। चलिए आप कमेंट में आंसर कीजिए। नए स्टूडेंट के लिए मैं बता दे रहा हूँ, एक साधारण वाक्य है और उस पर आश्रित दूसरा कोई उपवाक्य है तो वो क्या कहलाता है? वो मिश्र वाक्य कहलाता है। Right answer is C. Clear? अगला क्वेश्चन, किताब Nagpuri सदानी बोली कर व्याकरण कर अनुसार Nagpuri में व्यंजन वर्ण कर संख्या कतय है? व्यंजन वर्ण क्या बताना है आपको? व्यंजन वर्ण, ठीक है, व्यंजन वर्ण जिसको अंग्रेजी में हम लोग क्या बोलते हैं? कॉन्सोनेंट, ठीक है। ए तो वॉवेल कितने अंग्रेजी में? पांच, ए ई आई ओ यू, ठीक है। बाद बाकी क्या है? बाद बाकी व्यंजन कॉन्सोनेंट है। तो ये बताना है कि Nagpuri के अनुसार छब्बीस, उनतीस, इकतीस, तैंतीस, जाके देखिएगा बायफर्केट करके बहुत अच्छा वीडियो लेक्चर में बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ हम सिर्फ आपको आंसर बता दे रहे हैं किस प्रकार की आपको Nagpuri में चलना है, किस प्रकार के आपको प्रिपरेशन करना है। तो Nagpuri सदानी बोली कर व्याकरण में कितना है व्यंजन वर्ण है? Thirty three is the right answer. अगला क्वेश्चन, मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कौन जिला में होलक? मृत्युंजय नाथ शर्मा आपको क्या बता रहे हैं, ये लोग कवि परिचय में पढ़ना रहता है तो किसी भी कवि के बारे में पूछ सकता है, आपको नहीं पता जेटेट में, लेकिन हमको पढ़ के रहना रखना है कौन कौन जो फेमस है, तो जो फेमस है हम यहाँ आपको करा देंगे जब तक जेटेट एग्जाम नहीं होता है। क्या करना है आपको, ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिए, और अगर आप लोग ग्रुप में पढ़ते हैं तो सब जगह जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा। क्यों? क्योंकि आपको क्या है, यहाँ पे अभी current affairs plus Jharkhand plus other exam का भी Nagpuri का आपको बेहतर मटेरियल मिलेगा, साथ ही साथ क्या आपको टेक्स्ट बुक भी आपको देखने को मिलेगा मेरे Das Sir के संरक्षण में। बहुत जल्द से जल्द हम लोग क्या है आपकी भलाई, आप लोगों के लिए बेहतर मार्क्स के लिए बेहतर कंटेंट लेकर के किताब के रूप में आने वाले हैं। मृत्युंजय नाथ शर्मा का जन्म कहाँ हुआ? लोहरदगा, रांची, हजारीबाग, गुमला। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Right answer is B, Ranchi में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। अब वन लाइनर है, इसको बस केवल आपको रटना है।
कल नहीं परेक माने का होएला, कल नहीं परेक, ये भी एक तरह से मुहावरा है, मुहावरा पूछा गया है, चार से पांच क्वेश्चन पूछा गया है। तो कल नहीं परेक माने का होएला, चैन नहीं मिले, काम के टारे, बात नहीं माने और सौ भी। हम लोग कई बार ऐसी चीज का प्रत्येक कर, कर, इस चीज के मुहावरा का प्रयोग करते हैं। कल नहीं मिल रहा है, एकदम कल नहीं मिल रहा मतलब चैन नहीं मिल रहा, इतना बेहद गर्मी बढ़ गया है कि एकदम एकदम व्याकुल लग रहा है जिसको बोलते हैं हम लोग, ठीक है, एकदम पूरा परेशान हो जाना। तो चैन नहीं मिले, कॉल नहीं पड़े मतलब क्या बोल रहा है, चैन नहीं मिले। Nagpuri भाषा है, देहाती भाषा से हम लोग गांव घर में सब जो अब रूरल प्लेस से बिलोंग करते हैं वहां भी ये सब चलता है कि कॉल नहीं मिल रहा है, ठीक है, या ये बच्चा छोड़वा कॉल नहीं देता, बोलता है ना एकदम मैंने छोटा बच्चा तंग करते रहता, बोलता है ना जरा सा भी कॉल नहीं देता, मतलब आराम नहीं देता, चैन नहीं देता है। ई चंट का के केकरो बात मानी, वाक्य में उद्देश्य पद कौन है के बोलता है, ई चंट का के केकरो बात मानी, क्या बोल रहा है, ई चंट जो है किसी का बात मानेगा क्या, तो वाक्य में उद्देश्य कौन है, चंट, बात, ई, केकरो। तो हम बताए थे वाक्य का दो अंक, उद्देश्य, विधेय, तो जिसके बारे में बात किया जाता है उसका क्या कहलाता है उद्देश्य। तो यहाँ ई चंट क्या है, ई, ई क्या हो जाएगा आपका उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है। उद्देश्य विधेय वाक्य में बहुत ही बेहतर ढंग से स्टेप बाय स्टेप चीजों को बताया गया है, अभी जुड़िए, ठीक है, और वहां से तैयारी शुरू कीजिए जेटेट के लिए। अगला क्वेश्चन, Nagpuri साहित्य कर कै भेद है, Nagpuri साहित्य का कितना भेद है बताना आपको, एक, तीन, चार, दो। ये क्या है, ये बेसिक, ये बेसिक से क्वेश्चन है, क्या बोलिएगा, Nagpuri तथ्य से क्वेश्चन है आपका, ठीक है। ये किससे है, Nagpuri तथ्य से क्वेश्चन है। Nagpuri साहित्य का क्या गो भेद है, तो Nagpuri साहित्य का दो गो भेद है, ठीक है, गद्य और पद्य। अगला अगला क्वेश्चन है आपका, Nagpuri लोकगीत में भुवनेश्वर अनुज के अनुसार रस कर कितना भेदा है, रस कर कितना भेदा है किसके अनुसार से, तो।